इवनिंग फ्रेंड्स मैं भविष्य सिन्हा आप सबका अपने चैनल पे स्वागत करता हूँ। आज जो मैंने टॉपिक लिया है वो है सिक्सटी फिफ्थ bpsc का preliminary exam का पिछले ईयर का क्वेश्चन पेपर है और ये फिफ्टीन टेन टू थाउजेंड नाइनटीन को एग्ज़ाम हुआ था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जो मेरा bpsc boy करके एक चैनल है यूट्यूब का, इसे प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, पहला जो क्वेश्चन आया था, वर्ष 2017 में मांस और मांस से निर्मित वस्तुओं के निर्यात में भारत की हिस्सेदारी थी। तो इसमें ना वर्ष 2017 में भारत की हिस्सेदारी, जैसा कि मैं ये इसमें आंसर भी इस पर लेके आ गया हूँ, तो फाइव परसेंट थी। और अब सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। वह प्रथा, वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता है, सरकार को भू राजस्व की भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता है, तो वो प्रथा को क्या कहते हैं? रैतवाड़ी प्रथा कहते हैं। और आप समझ सकते हैं कि हम लोगों को लगान देना पड़ता था पहले अंग्रेज के टाइम में, अभी रैतवाड़ी मतलब कुछ उसके लिए थोड़ा टैक्स देना पड़ता है ईयरली गवर्नमेंट को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर थ्री, वित्तीय वर्ष 2018-19 में कुल विदेशी मुद्रा परिचित भंडार में है। वित्तीय वर्ष 2018-19 में कुल विदेशी मुद्रा परिचित भंडार में है, तो इसका ये आंकड़ों में से कोई नहीं है, तो उपयुक्त में से ई हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन फोर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष वित्त का स्रोत नहीं है? तो नाबार्ड जो है ना प्रत्यक्ष वित्त का स्रोत नहीं है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, बैंक है, स्टेट बैंक है, इलाहाबाद बैंक है। नाबार्ड जो है ना वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड बैंक है, बाकी जो बैंक है ना बिजनेस पर्पस के लिए भी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नाबार्ड। नेक्स्ट जो है question, question number five, E P C G का पूर्ण रूप क्या है? ई पी सी जी का पूर्ण रूप एक्सपोर्ट प्रमोशंस कैपिटल गुड्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम लोग। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के में प्रत्येक ग्राहक को 60 वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद न्यूनतम अनुमानित पेंशन प्रति माह प्राप्त होती है। तो ये कम से कम थ्री थाउजेंड होती है।
तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। अभी बहुत सारे लोगों ने इसको एनरोल किया है, सब लोगों ने अपने नाम पे लिया है, उसको एनरोल बोलते हैं। तो मैं फिर से ये वाले क्वेश्चंस पढ़ देना चाहूँगा। सिक्स ए शायद रिपीट हो सकता है क्वेश्चंस प्रिंट, क्योंकि और जब भी, भी हम क्वेश्चंस बुकलेट क्वेश्चन बैंक में से प्रीवियस ईयर्स के आए हुए क्वेश्चंस लगाते हैं तो रिपीटेड होने का चांस रहता है। और अभी जो अपकमिंग एग्जाम है थर्टी अप्रैल को bpsc का है और फिफ्टीन मई को बिहार सीडीपीओ का है, तो ऐसे क्वेश्चंस बैंक्स लगाते रहना चाहिए। और इसके लिए तो फिर से एक बार ये क्वेश्चंस मैं पढ़ दूंगा। सिक्स नंबर में है, प्रधानमंत्री योगी मानधन योजना में प्रत्येक ग्राहक को साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद न्यूनतम पेंशन प्रति माह प्राप्त होगी। तो न्यूनतम जो है ना तीन हज़ार रुपये प्राप्त होगी। सेवेंथ क्वेश्चन पे चलेंगे। भारत में न्यूनतम समर्थन न मूल्य का निर्धारण कौन करता है? तो भारत में न्यूनतम शुल्क का निर्धारण, समर्थन न मूल्य का निर्धारण किशन लगान एवं मूल्य आयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। एट क्वेश्चन से एट क्वेश्चन में पूछा गया है, हिंदू वृद्धि दर की से संबंधित है। तो हिंदू दर की वृद्धि, हिंदू वृद्धि दर की से संबंधित है जीडीपी, जीडीपी को कहते हैं। नेक्स्ट जो है बिहार में क्वेश्चंस नंबर नाइन, बिहार में कृषि कुंभ मेला 2019 कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये मोतिहारी में हुआ था। बिहार में कृषि कुंभ मेला 2019 का मोतिहारी में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन, नीति आयोग के स्वास्थ्य सूचकांक 2019 के अनुसार बिहार राज्य का स्कोर रहा है, तो thirty two point one one रहा है। Next question, question number eleven है, लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक श्यामजी कृष्ण वर्मा थे। ये क्वेश्चन रिपीटेड होने के चांसेस है फ्रेंड्स, तो इसको फिर से हम लोग एक बार देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो लंदन में आ, इंडिया हाउस के संस्थापक श्याम जी कृष्ण वर्मा थे। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन की के सत्याग्रही कौन थे?
थी या थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विनोबा भावे थे। एक क्वेश्चन रिपीट हुआ है फ्रेंड्स, ये आपको आ, अभी जो बिहार का दर एसआई का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया है और ये सिक्सटी सिक्स bpsc में भी पूछा गया है। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन की के सत्याग्रही कौन थे, कौन थी या थे? तो विनोबा भावे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला श्रीमती एनी बेसेंट थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भागलपुर के नाम सत्याग्रह का नेतृत्व करने नेतृत्व किसने किया था? तो भागलपुर के नाम सत्य सत्याग्रह का नेतृत्व महादेव लाल सफर सराफ ने किया था। महादेव लाल सराफ ने किया था। तो फिर से एक बार पढ़ेंगे, भागलपुर के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व, सॉरी फ्रेंड, भागल भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो महादेव लाल सराफ ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सन उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो राहुल संस्कृतरायन ने किया था। और फिर से मैं क्वेश्चंस पढ़ देता हूँ। सन उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन ने किया था। यदि ये क्वेश्चन है ना, ये रीजनिंग से आया हुआ है और इसका शायद क्वेश्चंस मुझे मिसिंग हो गया है इसमें, <coughs> ये टाइपिंग मिस्टेक है। और यदि और बीच में छूट गया है हो तो इसका मान होगा, तो इसका आंसर 125 था। एक क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, नहीं तो मेरे को नेक्स्ट वीडियो में ऐड कर दूंगा मैं ये वीडियो, ये क्वेश्चन सॉरी सेवनटीन। यदि वृत्त ए और बी की त्रिज्या वन पॉइंट फाइव अनुपात वन के अनुपात में है तो वृत्त ए और बी के क्षेत्रफल का अनुपात होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट टू फाइव अनुपात वन। नेक्स्ट जो है, दो रेलगाड़ियाँ जिसमें प्रत्येक की लंबाई 150 मीटर और प्रत्येक की गति 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, एक दूसरे की विपरीत दिशा में चल रही है। रेलगाड़ियों द्वारा एक दूसरे को पार करने में लगा समय होगा।
तो सिक्स सेकेंड होगा। Next question question number ninety, दो विद्यार्थियों में बारह एक जैसे कलम बांटने के कितने तरीके हो सकते हैं? और यदि प्रत्येक को कम से कम दो कलम मिलना अनिवार्य हो तो इसका नाइन आंसर हो जाएगा। एक बार पूरा ए वन टू ट्वेल्व लिख लीजिएगा और एक जैसे कलम है ना, प्रत्येक को दो दो देना है तो कितने तरीके से बांट सकते हैं, आप वैसे करके निकाल सकते हैं तो टोटल नाइन होगा। एक next question question number twenty में पूछा गया है, एक नल पानी की किसी टंकी की, टंकी को तीन घंटे में भर सकता है, दूसरा नल उस, उसी टंकी को चार घंटे में खाली कर देता है। यदि टंकी एक तिहाई भर, भरी हो तो और दोनों नलों एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा? तो ये तो मैथ का क्वेश्चन है तो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। इसका इसका आंसर मैं बता देता हूँ, आठ घंटे लगेगा। टंकी और नल से ही रिलेटेड है, पानी की टंकी और नल से रिलेटेड क्वेश्चन है। और एक स्पीड से था रेलवे का, तो ये दो क्वेश्चन इस टाइप का आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, यदि एक्स टू अनुपात Y two is equal to seven and X अनुपात वाई is equal to one, तो एक आयत जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः एक्स सेंटीमीटर एवं वाई सेंटीमीटर हो के विकर्ण की लंबाई होगी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा five centimetre. Next twenty two second question पे चलेंगे। एटी विद्यार्थियों की एक कक्षा में साठ विद्यार्थी कैम कैरम खेलते हैं, फोर्टी फाइव शतरंज खेलते हैं और टेन विद्यार्थी ने कैरम खेलते हैं और न शतरंज। टेन विद्यार्थी न कैरम खेलते हैं और न शतरंज, केवल शतरंज खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या है। तो ये रीजनिंग से क्वेश्चन आया हुआ है। इसका हर सेक्शंस का गोल गोल करके और आप बनाना होता है, उसके बाद में कैलकुलेट कर लीजिएगा, ये ट्वेंटी फोर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है, श्रेणी वन टू थ्री सॉरी श्रेणी one comma three comma nine comma fifteen comma twenty five comma thirty five comma forty nine एक सीरीज चल रही है, तो उसका नेक्स्ट जो नंबर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो ये भी नंबर एंड काउंटिंग से है, तो इसका सिक्सटी थ्री होगा। ये भी रीजनिंग का ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर पे चलेंगे। यदि X three minus Y three is equal to one hundred seventy divide by eight तथा X minus Y is equal to three divide by two हो तो X two plus X Y X plus X two का मान होगा। तो इसका सही आंसर मैं बोल देता हूँ, थ्री नाइन बाई फोर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से, यदि Five into two plus two x plus seven is equal to twenty five, one hundred twenty five bracket में है और टू एक्स प्लस वन हो तो एक्स का मान होगा तो इसका टू होगा। अब चलिए विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन जो आया है वो डिस्कस करेंगे। हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान की किस शाखा में होती है? तो ऑस्ट्रोलॉजी में, ऑस्ट्रियोलॉजी में होती है। मैं फिर से रिपीट करूंगा क्वेश्चंस। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चंस, हड्डियों की पढ़ाई बिहार विज्ञान की किस शाखा में के अंतर्गत होती है? तो ऑस्टियोलॉजी में ये होती है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि टेन नंबर का साइंस में बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री से भी आती है क्वेश्चंस, तो वो हिसाब से हम प्रिपेयर हो जाएंगे। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है? तो इन सब में एंजाइम होता है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चंस में जाएंगे। मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? तो अस्थि मज्जा में लिम्फोसाइट का निर्माण हो, निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है? तो थायरॉक्सी ग्रंथि में आयोडीन मिली होती है। फिर से मैं क्वेश्चंस पढ़ना चाहूँगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है? तो थायरॉक्सिन में आयोडीन मिली होती है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। एड्स किसके कारण होता है? ये अभी भी क्वेश्चन से आया हुआ था, ये बिहार का ये सही में पूछा गया है क्वेश्चन। तो ये विषाणु वायरस के कारण होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरज का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है तो एट मिनट में पहुंचता है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? तो दाब जो है अदिश राशि है, दाब का मात्रक है किलो ग्राम सेंटीमीटर, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आई रिपीट द क्वेश्चंस, दाब का मात्रक है किलोग्राम वर्ग centimetre. Next question, question number thirty four, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? तो विकृति जो है ना वो किसी राशि का मात्रक नहीं है। I again I repeat the question, question number thirty four, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? तो विकृति जो है वो किसी का मात्रक नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, वायु में ध्वनि तरंग होती है, वायु अनुदैर्ध्य होती है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। वायु में ध्वनि तरंग, तरंग होती है, अनुदैर्ध्य तरंग होती है। Question number thirty six, fifty degree centigrade सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में हो, है। तो 122 फॉरेन फ़ारेनहाइट होगा। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। Can I repeat the question? Question number thirty six, fifty degree centigrade का मान फ़ारेनहाइट स्केल में होगा। तो 122 फ़ारेनहाइट हर्ट्स का, हर्ट्स में क्या नापा जाता है? तो इसका आवृत्ति नापी जाती है। Question number thirty seven, hertz में क्या नापा जाता है? तो आवृत्ति नापी जाती है। शरीर का तापमान नियंत्रण करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, शरीर का तापमान नियंत्रित करता है। तो हाइपोथैलेमस जो है ना, शरीर का तापमान नियंत्रित करता है। Again I repeat the question, hypothalamus जो है शरीर का तापमान नियंत्रित करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, विद्युत धारा किस उपकरण से नापी जाती है? तो एमीटर से नापी जाती है। विद्युत धारा जो है एमीटर से नापी जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, विद्युत शक्ति की इकाई है। वाट जो है विद्युत शक्ति की इकाई है। विद्युत शक्ति की इकाई है। वाट को विद्युत शक्ति विद्युत शक्ति की इकाई कहते हैं। फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, आधुनिकीकरण, आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किससे कहा जाता है? तो आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक लेवोजियर को कहा जाता है। आई रिपीट द क्वेश्चन, आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक लेवोजियर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या क्रमशः 18 तथा 20 है। इस तत्व का द्रव्यमान संख्या है, द्रव्यमान निकालना है तो 38 होगा। ये दोनों को आई ऐड किया गया इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या को। Next question, I repeat the question forty three, निम्नलिखित में से किसे हंसाने वाली गैस कहा जाता है? तो नाइट्रस ऑक्साइड को हंसाने वाली गैस कहा जाता है। Again I repeat the question, निम्नलिखित में से किसे हंसाने वाली गैस कहा जाता है? तो नाइट्रस ऑक्साइड को हंसाने वाली गैस कहा जाता है। Next question, question number forty four, निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? तो गैस जो है तत्व नहीं है। Again I repeat the question, निम्न क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? तो गैस जो है एक तत्व नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, पानी का पीएच मान है, पानी का पीएच मान सेवन होता है। Again I repeat the question, question number forty five, पानी का पीएच मान है, पानी का पीएच मान सेवन होता है। Question number forty six, green house gas में मुख्य घटक होते हैं, तो इनमें से कोई नहीं होते हैं। तो ए, ए, शायद इस ग्रीन हाउस गैस के, के मुख्य घटक होते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड भी होगा, मीथेन भी ऑक्साइड होगा या ओजोन होगा। आई थिंक उपयुक्त में से एक से अधिक है। ओजोन उसकी परत से खराब हो गई है ग्रीन हाउस गैस के इफेक्ट से, नाइट्रस ऑक्साइड भी है, मीथेन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। अगर आपको इन लोग क्वेश्चन नंबर 46 के बारे में अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ मेरे कमेंट्स में लिख दीजिएगा ताकि मुझे भी इसके बारे में एक्स्ट्रा नॉलेज मिल सके। क्वेश्चन नंबर 47 है, ऑक्सीजन अनुपस्थिति स्थित होती है, तो ऑक्सीजन केरोसिन में होती है। <coughs> नेक्स्ट जो है ना केरोसिन हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 47 है, ऑक्सीजन अनूप स्थित होती है, तो ऑक्सीजन जो है ना अनूप में अनूप स्थित होती है केरोसिन में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। 48 प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक होता है। और again I repeat the question, question number 48 प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? और प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक है। क्वेश्चन नंबर 49 ग्लूकोज का सूत्र है, तो इसका सही आंसर है C six H twelve O six. Again I repeat the questions. और क्वेश्चन नंबर 49 ग्लूकोज का सूत्र है, फार्मूला है, ग्लूकोज का फार्मूला है तो C six H twelve O six. Question number fifty C O का समूह का आबंध क्रम क्या है? सी ओ समूह का आबंध क्रम 3 है। Again I repeat the question, question number fifty C O समूह का आबंध क्रम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 3, सी ओ समूह का आबंध क्रम 3 है। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 51 में चलेंगे फ्रेंड्स। अगर बीच बीच में आप सबसे मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, ये मेरा जो bpsc का यूट्यूब का जो चैनल है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Next question, question number 51, पुस्तक दी ऑर्गन ऑफ स्पीच किसने लिखा था? तो इसका जो होगा डार्विन ने लिखा था। पुस्तक दी ऑरिजिन ऑफ स्पीच डार्विन ने लिखा था। Next question, question number 52, शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है, इसे जिसे कहते हैं, तो इसे इनमें से कोई भी नहीं कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को कहते हैं, तो इसे ना आवास कहते हैं। Again I repeat the question, जहाँ जीव रहता है, जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को कहते हैं, तो इसे आवास कहते हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54, सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, तो क्लोरोप्लास्ट में जो है ना सौर ऊर्जा एटीपी में बदल जाती है। तो again I repeat the question, सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है तो क्लोरोप्लास्ट में बदल जाती है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण का उपोद उपोत्पाद है। प्रकाश संश्लेषण का उपोत्पाद है। तो O2 जो है ना, प्रकाश संश्लेषण का उपोत्पाद है। Next question question number fifty six Patna उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? उन, जिन्होंने जुलाई 2019 में बिहार के राज्यपाल के रूप में श्री फागू चौहान को पद की शपथ दिलाई थी। तो श्री फागू चौहान के तो अभी ट्रांसफ़र हो गया है यहाँ से, और वो तो काफ़ी पुराना है, फिर भी हम क्वेश्चन देख लेंगे। माननीय एच, माननीय ए पी शाही थे। तो again I repeat the question, Patna उच्च न्यायालय के मुख्यालय मुख्य सॉरी पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे जिन्होंने दो जुलाई 2019 में बिहार के राज्यपाल के रूप में श्री फागू चौहान को पद की शपथ दिलाई थी? तो इनका इसका सही आंसर हो जाएगा माननीय A P Shahi. Question number fifty seven पे चलेंगे। बिहार दिवस का क्या महत्व है जो हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है? तो हमारे लोग कहाँ पे थे? Questions number okay question number fifty six पे थे। कहाँ चले गया? जस्ट ए सेकेंड फ्रेंड्स, मैं स्लाइड को उसके पुराने स्लाइड पे लेके आ रहा हूँ। हाँ, यहाँ पे आ गए हम लोग। फिफ्टी क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, बिहार दिवस का महत्व है जो हर साल 12 मार्च को मनाया जाता है। तो इसका सही हो जाएगा 1912 में बिहार के बंगाल प्रेसिडेंट से अलग होने की याद करने के लिए। तो 1912 में बिहार जो है ना बंगाल से डिवाइड होके एक नया राज्य बन चुका था कंप्लीट, तो इसके लिए ही मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 58 पे चलेंगे। निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी दर्जा कभी प्रदान नहीं किया गया है? तो इसमें जो है ना बिहार को कभी भी नहीं दिया गया है। अभी वो कब मांग तो चल रही है, बट स्पेशल स्टेट का दर्जा कब मिलेगा वो पता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 पे चलेंगे। कश्मीर घाटी के अंतिम मुस्लिम यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल सम्राट अकबर दया बिहार में निवासित किया गया था, दफन है। ये जो है नालंदा में दफन है। फिर से मैं पढ़ देता हूँ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर जो है ना 59 है। कश्मीर घाटी के अंतिम मुगली मुस्लिम यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल सम्राट अकबर, ये अकबर होगा शायद, अकबर दया बिहार में निवासित किया गया था, दफन है। तो इसका आंसर हो जाएगा <coughs> नालंदा में। क्वेश्चन नंबर 60 पे चलेंगे। और जुलाई 2019 में बिहार के महापाषाणिक स्थान मेगालिथिक साइट से पहले प्रखेल, प्रलेख के लिए विशेषज्ञों ने विशेषज्ञों ने निम्नलिखित में से किस ज़िले का दौरा किया था? तो कैमूर ज़िले का दौरा दौरा किया था फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, बिहार राज्य पर्यटक विकास निगम की टैगलाइन क्या है? तो ये जो है ना, बिल्सफुल बिहार, बिल्सफुल बिहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मैडम बांध, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मंडल बाँध परियोजना की नींव किस नदी पर नदी पर बनाने के लिए रखी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तरी कोयल नदी पे रखी थी। Next question, question number sixty three, हाल ही में अबू धाबी में आयोजित इस्लामिक सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों के परिषद के फोर्टी सिक्सवें सत्र में भाग लेने वाले लेने के लिए किस देश के मेजबान यूएई ने गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में आमंत्रित किया था? तो इसे ना भारत के देश को आमंत्रित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। सिक्सटी फोर, हाल ही में इसरो और ई ISRO and C N E S दोनों स्पेस से रिलेटेड है कंपनी, स्पेस के ऊपर ध्यान रखती है। एक संयुक्त समुद्री निगरानी प्लानिंग प्रणाली स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। सी एन ई एस किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी है? यानी अंतरिक्ष एजेंसी का जो कंपनी है ना, वो फ्रांस की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी एन ई एस जो है ना फ्रांस की कंपनी है। सिक्सटी फाइव, पैराग्वे की राजधानी कौन सी है जहां का भारत के उपराष्ट्रपति ने मार्च 2019 में दौरा किया था? तो ये जो है ना अंसियन की राजधानी है। पैराग्वे जो है अंसियन की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स पे चले गए। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का चौथा सत्र जो है ना यू एन ई ए का फोर जो सत्र हुआ है कहाँ आयोजित किया गया? तो नैरोबी केन्या में आयोजित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन पे पे चलेंगे, डिस्कस करेंगे। मार्च 2019 में सरकार द्वारा भारतीय संकलित भाषा शब्दकोश के किस संस्करण का विमोचन किया गया है? तो इसका पहला हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Question number sixty eight, Manohar Parrikar की जगह हाल ही में उनकी मृत्यु पर गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में किसने ली है? पहले हमारे रक्षा मंत्री थे मन श्री मनोहर पर्रिकर जी, उसके बाद में ये गोवा के मुख्यमंत्री बने हैं। फिर उन, उनकी हेल्थ खराब होने की वजह से आ, उनकी मृत्यु के बाद में प्रमोद सावंत गोवा के नए मुख्यमंत्री बने हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन पे चलेंगे। 2018 के अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार का विजेता कौन है? तो योही सकागावा है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी पे चलेंगे। विश्व का पहला ऊँट अस्पताल किस शहर में स्थापित किया गया है? तो विश्व का पहला ऊँट अस्पताल दुबई में स्थापित किया गया है। UNESCO ओ UNESCO question number seventy one, UNESCO of England Open badminton champions पुरुष 2019 के पुरुष एकल के विजेता कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कैटो मोमोटा थे, कैटो मोमोटा थे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पे चलेंगे। पांच राइनो श्रेणी के राष्ट्र जिन्होंने एक घोषणा पत्र the New Henley Declaration of Asian Rhino 2019 का 2019 पर हस्ताक्षर किए हैं भारत, नेपाल, मलेशिया, इंडोनेशिया और ये जो है ना फाइव एक कंट्री का यूनियन है। इन्होंने एक घोषणा पत्र पे जो सिग्नेचर किया है, वो जो नेक्स्ट जो कंट्री है उसका नाम है भूटान। ये जो है ना राइनो जो गेंडा होता है ना, राइनोस, गेंडे के बारे में नहीं बताया गया है, सॉरी फ्रेंड्स। इन्होंने एक घोषणा पत्र the New Henley Index of Asian Asian rhinos के ऊपर में है। एशियंस में जितने भी राइनोस पाए जाते हैं उसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy three, sir Don badminton के बाद टेस्ट प्रारूप में 25 शतक बनाने वाले दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन हो गए हैं? तो क्रिकेट से रिलेटेड है, तो स्टीव स्मिथ जो है ना, जो सबसे फास्टेस्ट बल्लेबाज बन गए ट्वेंटी फाइव सेंचुरी बनाने वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, ये जो है ना ऑस्ट्रेलिया से Smith Smith Steven Smith. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, दो हज़ार उन्नीस में गुट निरपेक्ष आंदोलन के संबंध ब्यूरो की मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वेनेजुएला में हुई थी। Next question question number seventy five Syed Akbaruddin से पहले संयुक्त राष्ट्र में भारत का प्रत्याशी प्रतिनिधि कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अशोक कुमार मुखर्जी थे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, जुलाई 2019 में अंतर्राष्ट्रीय यान चंद्रयान टू को किससे भारतीय राज्य से प्रक्षेपित किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। रेशो में के बाद ब्रिटेन रेशा के रेशो में के बाद ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनने की टोड में कॉन्जर्वेटिव पार्टी में पहले दौरे पर, पहले दौरे में मतदान के बाद प्रतियोगिता में अंतिम ये पार्टी होगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, साल में इनमें से कौन सा शामिल नहीं था? तो इनमें से कोई भी नहीं था, ऑप्शन ई हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट पे चलेंगे। डेमोक्रेटिक राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार और अमेरिकन कांग्रेस के पहले हिंदू सदस्य कौन हैं जिन्होंने अपने 2020 के चुनाव अभियान के खिलाफ भेदभावपूर्ण कार्रवाई के लिए कम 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 से कम 50 मिलियन डॉलर के लिए गूगल पर मुकदमा दायर किया है? तो ये तुलसी गबार्ड जो है ना, वो ही है, ये भारतीय मूल के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy nine, a gallery of skulls पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये गैलरी ऑफ स्कल के पुस्तक के लेखक है Ruskin Bond. Next question, question number eighty पे चलेंगे। खुदरा फर्नीचर और खुदरा फर्नीचर की विशाल कंपनी अकाई अकाइया का भारत में पहला शोरूम, अकाइया जो है ना, अकाई अकाइया जो फर्नीचर वगैरह का है, ये हैदराबाद में बना है। 2018 में ये किस शहर में खोला गया है? और तो ये हैदराबाद में बना है। इसमें हर टाइप के फर्नीचर आपको मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर 81 है, हाल ही में भारत की संसद ने तीन तलाक कानून पारित करके भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किस वर्ष के निर्णय को समर्थन दिया जिससे तीन तलाक तलाक ए विद्युत और असंविधान बन बना दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2017। ब्रिक्स जो फाइव कंट्री का समूह है, शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ आयोजित हुआ था? तो होने वाला है ये क्वेश्चन के हिसाब से तो ऑलरेडी हो चुका है। तो चलिए इसका जो है ना आंसर जो है ब्राज़ील हो जाएगा। अभी करंट में कहाँ होने वाला है वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि अपकमिंग एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछेगा ये। और नेक्स्ट नंबर एटी थ्री है, ट्वेंटी ट्वेंटी में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित की गई किए जाएंगे? तो ये है ना टोक्यो में किए जाएंगे। ऑलरेडी ये कंप्लीट हो चुका है, बीच में कोविड आ गया था इसकी वजह से ये स्टॉप ही हुआ है। नेक्स्ट जो है ना एटी फोर, यूनेस्को ने 2019 के उत्सव को और रामा तत्वों की आवृत्ति श्रेणी में आवृत्ति श्रेणी के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में किससे कितने साल पूरा कर होने का जश्न मनाया? तो 150 इयर्स का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। मुकुंद पद्मनाभन के बाद समाचार पत्र द हिंदू के संस्थापक कौन थे? I repeat the question, question number 85, Mukund Padmanabhan के बाद समाचार समाचार पत्र द हिंदू के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुरेश नवम नवम थे, थे नवम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 86, आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सच्चिदानंद सिन्हा को माना जाता है। Again I repeat the question, आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? तो सच्चिदानंद सिन्हा को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया? तो स्वामी स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था। Dutch question number 88, Dutch East India Company ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? तो ये जस्ट इसके पहले सिक्सटी सिक्स में पूछा गया है फ्रेंड्स कि कहाँ पे स्थापित की गई थी, तो पटना में की थी। अभी इसमें ईयर्स पूछ दिया गया, तो सिक्सटीन उसमें बताया था सिक्सटीन सिक्सटी टू में डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने बिहार में अपनी पहली कंपनी कहाँ पे लगाई थी, तो वो पटना हो जाएगा। इस बार क्या दिया गया, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी, तो सिक्सटीन थर्टी टू में स्थापित की थी। देखिए सिर्फ प्लेस और ईयर्स के पे क्वेश्चन आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी नाइन क्वेश्चन, बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया था? तो श्री कृष्ण सिंह ने किया था। Again I repeat the questions, question number eighty nine, Bihar में स्वराज दल का गठन किसने किया था? तो श्री कृष्ण सिंह ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने शिलालेखों में अशोक समान के नाम से जाने जाते थे, तो इनमें से कोई नहीं था। तो ये ई हो जाएगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 91, इनमें से कौन सा गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में अपना कार्य के लिए जाने जाते थे? तो श्री गुप्त जो है, है ना, वो औषधि के क्षेत्र में अपना जाने जाते थे, तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना करेक्ट, चलेंगे 92 पे। निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि दाहिने से बाएं की ओर लिखी जाती है? तो अख-, खरोष्ठी लिपि जो है ना दाहिने से बाएं की ओर लिपि जा, लिख, लिखी जाती है। और एक जो लिपि है ना बाएं से दाहिने की ओर लिखी जाती है वो ब्राह्मणी लिपि है। खरोष्ठी और ब्राह्मणी ये दोनों रहेगा और याद कर लीजिएगा इसका। I again repeat the questions, निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि जो दाहिने से बाईं बाईं की ओर लिपि जाती है, लिखी जाती है, वो खरोष्ठी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 93, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? तो ताम्रलिप्त, तो ताम्रलिप्त हो जाएगा। Again repeat the questions, I repeat the questions. Question number 93 है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? तो ताम्रलिप्त, लिपिति, ताम्रलिप्ति आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 94, मुगल चित्रकार किस के नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? तो ये जो है ना जहांगीर के नेतृत्व में बहुत अच्छा अच्छा काम हो रहा था चित्रकारी से रिलेटेड, तो इसका सही आंसर हो जाएगा Jahangir. Again I repeat the question, question number 94, Mughal चित्रकार, मुगल चित्रकला किस के नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? तो जहांगीर के नेतृत्व में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95, मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सैनिकों की सुगमता से भर्ती हेतु। Again I repeat the question, question number 95, मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई थी?
तो सही आंसर हो जाएगा सैनिकों की सुगमता से भर्ती हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96 अष्टप्रधान का गठन किसने किया था? तो अष्टप्रधान का गठन शिवाजी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97 है, दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया था या निर्माण कराया था हो सकता है? तो फिरोज शाह तुगलक ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण कराया था। Again I repeat the questions, Delhi के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण कराया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98 है, बंगाल की खाड़ी में समुद्र डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करते थे, कौन करता था? हुगली जो है नदी है तो इसके लिए पुर्तगाली करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो इसका जो है ना कैप्टन सलीम सलीमन के नेतृत्व में हुआ था। Again I question I repeat the question question number 99 ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो कैप्टन सलीमन के नेतृत्व में हुआ था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, अफगानिस्तान के प्रति आक्रमण नीति <coughs> वायरस वाइसराय ने अप, अपनाई थी तो लॉर्ड लिप्टन ने अपनाई थी। Again I repeat the questions, Afghanistan के प्रति आक्रमण नीति किस वाइसराय ने अपनाई थी? तो लॉर्ड रिपन ने अपनाई थी। क्वेश्चन नंबर 101, बिहार में अठारह का विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो कुंवर सिंह के नेतृत्व में हुआ था। फ्रेंड्स एक 66 बीपीएससी का मैंने जो अभी कल मॉर्निंग में करवाया है, सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो अभी तक इसमें से फोर क्वेश्चंस रिपीट हुआ है फ्रेंड। तो इसके लिए प्रीवियस ईयर्स के जितने भी क्वेश्चन हैं ना उसे एक बार टचअप करते रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 102, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किसको का नेतृत्व किसने किया था? तो राजकुमार शुक्ल जी ने किया था। तो ये भी राजकुमार शुक्ल से रिलेटेड एक क्वेश्चन अभी 66 में आया हुआ है। इन्होंने गांधी जी को कौन बिहार में लेके आए थे? तो राजकुमार शुक्ल जी जो किसान थे उन्होंने लेके आए थे। तो इस पर पूछ दिया गया है क्वेश्चन नंबर 102, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किसको का नेतृत्व किसने किया थे? तो राजकुमार शुक्ल जी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से कौन सा जिला सबसे अधिक वन पतझड़ वाला वन क्षेत्र से घिरा है? तो ये है ना पश्चिम चंपारण है ना जो घिरा हुआ है। Again I repeat the question, question number one three, निम्नलिखित में से कौन सा जिला सबसे अधिक वन पतझड़ वाला वन क्षेत्र से घिरा है? तो पश्चिमी चंपारण है। और वाल्मीकि टाइगर राष्ट्रीय उद्यान भी पश्चिम चंपारण में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन नॉट फोर, इससे ही रिलेटेड पश्चिम चंपारण से आया था वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कौन से जिले में है? तो पश्चिम चंपारण। देखिए इससे भी रिलेटेड आया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी बहती है? ये क्वेश्चन एसआई के एग्जाम में भी आया हुआ है, उसमें ना पटना में बहती है। ये इसमें जो ऑप्शन दिया गया है वो गलत है, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन टू फाइव, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च धनी आबादी दर्ज की गई है? तो ये जो है पटना में आबादी दर्ज की गई है। ऐसे भी पटना सिटी है तो सिटियों में आबादी सबसे ज़्यादा होती ही है। सॉरी फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे वन नॉट सिक्स, उन्नीस सौ तीस में महात्मा गांधी ने सविनय आज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डांडी से किया था। Again I repeat the question, उन्नीस सौ तीस में महात्मा गांधी ने सबने अवज्ञा आंदोलन, सॉरी उन्नीस सौ तीस ईस्वी में महात्मा गांधी ने सबने अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो डांडी से किया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर वन not seven है, शाकबंदी आंदोलन 1922 किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। Again I repeat the question, question number one hundred seven, सागरेबंदी आंदोलन 1922 किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो ये जो है ना सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन 108, भारत के विभाजन के समय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो भारत के विभाजन के समय जेपी कृपलानी थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109, निम्नलिखित में से कौन सा देश भौगोलिक संग्रह की दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है? तो ये जो है ना इनमें से कोई नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड टेन, सर्वाधिक उत्तरी दक्षिण अक्षांशीय लंबाई वाले वाली सीमा वाला देश है। तो ये रूस जो है ना ये हो जाएगा। Again I repeat 110 question, सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई वाली सीमा वाला देश कौन है? तो रूस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 111, निम्नलिखित में से किस देश में सबसे अधिक संख्या में द्वीप है? तो ये क्वेश्चन से इनमें से कोई नहीं।
तो उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा। अगर जापान रहता तो <coughs> हो सकता है, ये लोग तो इंडिविजुअल एक या दो दी यही है, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादक करने वाला देश है? तो ये ईरान जो है ना, जो पूरे वर्ल्ड में सबसे अधिक केसर उत्पादन करता है। और हमारे इंडिया के अंदर में जम्मू कश्मीर जो है ना, वहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी की केसर मिलती है और सबसे अधिक केसर जम्मू कश्मीर में होता है। तो again I repeat the questions. Question number one hundred twelve, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है? तो ईरान जो है विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है। Next question, question number one hundred thirteen, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक यूरेनियम उत्पादन करने वाला देश है? तो कजाकिस्तान जो है, जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा यूरेनियम उत्पादन करता है। Again I repeat the questions, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक यूरेनियम उत्पादन करने वाला देश है? तो कजाकिस्तान जो है वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा यूरेनियम उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 114, कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियाँ है, तो ये जो है ना कार्डमग पहाड़ियाँ हैं। Again I repeat the questions. Question number 114, Kanyakumari से सटी पहाड़ियाँ हैं, तो कार्डमग पहाड़ियाँ को कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियाँ को कार्डमग कहा जाता है, कार्डमग पहाड़ियाँ। क्वेश्चन नंबर 115, निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सा ये या कौन सी उपनदी है? तो उत्तरी कोइलवर जो है ना गंगा नदी घाटी का भाग का उपनदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तरी कोइलवर नदी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड सिक्सटी, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> इसकी सॉरी फ्रेंड, इसकी <coughs> वन हंड्रेड सेवेंटी, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र को पतझड़ वाले जंगल से घिरा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Madhya Pradesh. Next question one hundred eighteen, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है तो कैम्बे की खाड़ी में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है। Again I repeat the question, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में से प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? तो कैम्बे की खाड़ी में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 119, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस धर्म समूह में सर्वाधिक साक्षरता दर प्रतिशत दर्ज की गई है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा जैन जो है ना, ऐसे उनकी संख्या बहुत ज़्यादा कम है और वो सबसे ज़्यादा एजुकेटेड है इंडिया के अंदर में। क्वेश्चन नंबर 120, निम्नलिखित में से कौन सा वन जीव अभयारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? तो भीम वन जीव अभयारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है।
और वाल्मीकि नगर, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व जो है ना वो पश्चिम चंपारण में स्थित है। तो again I repeat the question, one twenty question, one twenty question number, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? तो भीम बांध वन्य जीव अभयारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है। Question number one hundred twenty one, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च लिंग अनुपात दर्ज किया, किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोपालगंज जिले में दर्ज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन 122, निम्नलिखित में से कौन सा भूमि रिकॉर्ड अपराधी है? तो पटवारी जो है ना भूमि रिकॉर्ड अधिकारी है। सॉरी सॉरी ये मैंने गलत पढ़ दिया फ्रेंड है। क्वेश्चन नंबर 122, निम्नलिखित में से कौन सा भूमि रिकॉर्ड अधिकारी है? तो पटवारी को भूमि रिकॉर्ड अधिकारी कहा जाता है। निम्नलिखित में से विशेषज्ञों ओ में से केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए कौन सा सी सही नहीं है? तो ये जो है ना लचीलापन जो है वो सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 124, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है? तो सामुदायिक विकास जीवन स्तर को बेहतर बनाना। Again I repeat the question, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है? तो जीवन स्तर को बेहतर बनाना जो है ना, जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम का उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 125, निम्नलिखित में से जनजातियां और राज्य की किन सी जोड़ी सही नहीं है? तो इसका सही होगा ना टोल्टा जो है ना केरल में, ये सही नहीं है, बाकी सब है। भील जो है गुजरात में है, गद्दी जो है हिमाचल प्रदेश में है, कोटा जो है तमिलनाडु में है, बट जो टोटा जो है ना केरल में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना निम्नलिखित में से क्वेश्चन नंबर 126, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा औद्योगिक आर्थिक गलियारा जापान के सहयोग से विकसित किया जा रहा है, यानी जापान की हेल्प से विकसित किया जा रहा है? तो दिल्ली से मुंबई का जो कॉरिडोर बनाया जा रहा है उसे <coughs> जापान की हेल्प से बनाई जा रही है। Again I repeat the question, question number 126, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा औद्योगिक आर्थिक गलियारा जो जापान की हेल्प से बनाई जा रही है? तो दिल्ली मुंबई का जो कॉरिडोर है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, question one twenty six seven, question one twenty seven, निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूमिस्तर रचना वाला नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा B Rohtas. Next question 128 पे चलेंगे, बिहार राज्य में मांगा के किनारे, मांगा ये गंगा के किनारे होगा, सॉरी फ्रेंड ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, कि किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? तो 12 हो जाएगी। और एक को क्वेश्चन वही पूरा गलत है। ये अभी आपको बिहार के एसआई में भी पूछा गया था। बिहार राज्य में स्थित गंगा नदी के किनारे जिलों की संख्या टोटल ट्वेल्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम आदमी पार्टी जो है ना वो राज्य पार्टी है अभी, क्योंकि ये दिल्ली में ही सिर्फ अकेले है, दिल्ली स्टेट केंद्र सेंट्रल केंद्र शासित प्रदेश है ना उसके अंदर में। इसका जो कार्यधर्ता जो मेन है अरविंद केजरीवाल जी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले गए, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी, निम्नलिखित सर्व संवैधानिक उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? तो इसका उत्प्रेषण को कहा जाता है। Question number one hundred thirty one, Bharat में मतदान के लिए प्रयोग की जाने वाली मशीन वी वी पी ए टी का संस्करण क्या है? तो ये जो है ना एम थ्री है। Again I repeat the questions, Bharat में मतदान के लिए प्रयोग की जाने वाली वी वी पी ए टी का संस्करण क्या है? तो एम थ्री है। Question number one thirty two, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसकी राज्य विधान सभा में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? तो हिमाचल प्रदेश का जो है ना <clears throat> वो सबसे अधिक है। और मुझे ये क्वेश्चन पे डाउट हो रहा है फ्रेंड्स, आ, नहीं ये सारे ग्रुप में तो हिमाचल प्रदेश सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 133, भारत के वरीयता क्रम में निम्नलिखित में से कौन पहले आ, आता है? तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 134, सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व सही है? तो इसका इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 135, निम्नलिखित में से कौन किसका निर्माण पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ था? तो ये जो हो जाएगा ग्राम पंचायत का निर्माण पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे और क्वेश्चन नंबर 136 है, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में बाल लिंग अनुपात था। तो one one hundred thirty six question का आंसर है nine hundred thirty three, option C सही हो जाएगा। Again I repeat the question, one hundred thirty six question, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में बाल लिंग अनुपात था तो 933 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 137, वर्ष 2017-18 के दौरान बिहार के तृतीय क्षेत्र तृतीय क्षेत्र का विकास दर थी तो 14.6% थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 138, वर्ष 2017-18 में मौजूद कीमतों का बिहार राज्य का सकल घरेलू उत्पादन एस घर सकल घरेलू उत्पादन जीएसडीपी था। तो कितना करोड़ था? Four lakh eighty seven thousand six hundred twenty eight crore था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, question number one hundred thirty nine. सन दो सन नाइनटीन थर्टी वन में बिहार समाजवादी समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया था? तो इनमें से किसी ने ने नहीं किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी में, वन हंड्रेड फोर्टी में राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ये क्वेश्चन रिपीटेड है, नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स में भी आया है, ए ओ ह्यूम थे। और ये क्वेश्चन मैंने कहीं पे देखा है फ्रेंड, इस सही में भी शायद आया है ये question. Again I repeat the question, question number one forty, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम थे। Question number one forty one, Swaraj मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर आऊँगा, किसने कहा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। Question number one forty two, Rabindranath Tagore ने अपनी नाइट हुड के उपाधि क्यों रिटर्न कर दी थी? तो ये जालियांवाला बाग के कारण, हत्याकांड के कारण जो जनरल डायर ने किया था, इसकी वजह से उन्होंने रिटर्न कर दिया था। Again I repeat the questions, question number one forty two है, राजेंद्र रविंद्रनाथ टैगोर ने सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि क्यों रिटर्न की थी? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड के कारण। क्वेश्चन नंबर 143 है, छठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एकीकृत ग्रामीण विकास के लिए। Again I repeat the question, छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया था? तो एकीकृत ग्रामीण विकास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अत्यंत अंत्योदय कार्यक्रम समा सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू किया गया था? तो इस राजस्थान में शुरू किया गया था। Again I repeat the question, 144 question, Antyodaya Antyodaya कार्यक्रम सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू किया गया था? तो ये जो है ना राजस्थान में शुरू किया था गया था। क्वेश्चन नंबर 145 पे चले गए, देशेर कथा पुस्तक किसने लिखी थी? तो सख सखा राम गणेश देवस्कर ने लिखी थी। Again I repeat the question 145, Desher Katha पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सखा राम गणेश देवस्कर ने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 146, बिहार में सर्च लाइट समाचार के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुरली मनोहन मुरली मोहन प्रसाद थे। Again I repeat the question, question number one two forty six, Bihar में सर्च लाइट समाचार के संस्थापक कौन थे? तो मुरली मोहन प्रसाद थे। Question number one forty seven, Bihar Sevak Samaj की स्थापना किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। Again I repeat the question, question number one forty seven, sorry मैंने इसे गलत पढ़ दिया है। Question number one forty seven, Bharat Sevak Samaj, Bharat Sevak Samaj की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। Question number one forty seven, Bharat Sevak Samaj की स्थापना किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। Next question number one forty eight, Kakori डकैती कांड, काकोरी में जो डकैती कांड हुआ था में किन क्रांतिकारियों को फांसी की सजा दी गई थी? तो इसका रामविलास, राम प्रसाद बिस्मिल और असफुल्ला खान को, असफाला, अशफाकुल्ला को यह खान को दिया गया था। राम प्रसाद, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाकुल्ला खान को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number one forty nine, Indian air इंडिसन किताब किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर होगा सी आर दास ने। इंडियन ऑफ इंडिशन किताब किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा C R Das. Next question one fifty जो लास्ट क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा फुले जी ने की थी। ये क्वेश्चन फिर से रिपीटेड है, ये क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स में भी आया हुआ है। Again I repeat the question one, question one fifty, Satyashodhak Samaj की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा फुले जी ने की थी और इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो गया फ्रेंड। तो thank you for watching my video. Please आप मेरा जो वीडियो है अगर आप लोगों को पसंद आया तो अपने ग्रुप सर्कल में शेयर कीजिए और ये मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल का नाम है B P S C boy. Thank you friends, please subscribe my channel.